बुलिये पावन श्रीमत प्रज्या पुरान की, सदु गुरुदेव भगवान की, मंदनिया माता जी की, गायत्री माता की, धंगा मैया की, शत्यशनातन धर्म की, पावन कुम्ब पर्व की, उस प्रान सरूप, दुख नाशक, सुख सरूप, स्रेष्ट, तेजस्वी, पाप नाशक, देव सरूप परमातमा को, हम अपनी अंदर आत्मा में धारण करें, वह परमातमा हमारी बुद्धी को सन मार्ग में प्रेरित करें, इनी भावों के साथ, देव मंत्र, वेद मंत्र, रिशी मंत्र, विश्व मंत्र, गुरु मंत्र, गायत्री महा मंत्र का गान, हम सब साथ साथ करें, इन भावों के साथ विश्व व्यापी कुरोना महमारी का शमन हो सभी नर नारी बालक व्रद्ध देश और विदेश में रहने वाले हमारे अपने या समस्त संसार के प्राणी स्वस्त सुखी बिमारी से मुक्त हो ऐसी मंगल सुबेच्छा मंगल शुब कामना करते हुए रिशी चरणों में प्रार्थना करते हुए गायत्री महमंत्र हम सब साथ साथ उचारित करें ओम भूर भूवाह स्वाह तच्सावी तुर्वारे न्यम भर्गो देवस्य धीमाहि धीयो यो नाह प्रचो दयाद ओम ज्ञानति मिरांधस्य ज्ञान अंजन्षलाकया चक्षुरुम्मेलितम्येना तस्मै श्री गुरुवे नमहा मात्रवत लाले त्रीचा पित्रवत मार्ग दर्शिका नमोस्त गुरुशत्ताये शद्धा प्रग्या युता उचया ध्यान मूलं गुरुर मुर्ति पूजा मूलं गुरुपदं मंत्र मूलं गुरुर वाक्यं मौक्ष मूलं गुरुक्रपा तुमादि देवाह पुरुशह पुराणह तुमस्य विश्वस्य परम्निधानं वेतासि वेद्यम्च परम्च धाम त्वयाततं वीश्वमनंत रूपः नमस्तै सतेते जगत कारणाय नमस्तै चिते सर्वलुकार्षयाय नमो द्वेत तत्वाय मुक्ति प्रदाय नमो ब्रह्मनिव्यापिनेशास्वताय वन्दे देववमापतिम् सुरुगुरुम् वन्दे जगतकारणम् वन्दे पन्नगभूषणम् रगधरम् वन्दे पशुनांपतिम् वन्दे सूर्यशशांक वहनिनयनम् वन्दे मुकुंदाप्रियम् वन्दे भक्त जनाश्रयम् जवर्दे वन्दे शिवंशंकरम् वन्दे शिवंशंकरम् ओम् नमोस्त्वनन्ता यसहस्र मूर्तय सहस्र पादाक्षशिरोरु बाहवे सहस्र नामने पुरशाय शाश्वते सहस्र कोटी युगधारिने नमाहा सद्गृदेव नमाहा देवि सुरुपा मात्र शक्ती बहनों देव तुल्ले आत्मी भाईयों रास्ट के करणधार युवासाथियों पावन कुम्ब पर्व पर देश देशांतर से आय हुए सभी शद्धालुगण आश्रम में साधना रत नवरात्री साधना के हमारे बंदु भगिनी आज नवरात्री के पंचम दिवस में हमको आपको पावन प्रग्या पुराण का अम्रत पीने का पिलाने का आउसर परमात्मा ने सद्धुरुदेव ने हमको आपको दिया है भाई और बहनों भगवान विश्णु के स्री मुख से निकली पावन प्रग्या पुराण इश्वर आदर्शों और अच्छाईयों का समुच्च भगवान ब्रह्मा जी जो इस संसार को बनाते हैं भगवान विश्णु जी जो इस संसार को समालते हैं और भगवान शिव जो इस संसार में सरजन के लिए परिवर्तन करते हैं। भगवान ब्रह्मा जी को generator कहा जाता है, भगवान विश्णु को operator कहा जाता है और भगवान शिव को constructive destroyer कहा जाता है। इसलिए generator का G, operator का O और destroyer का D मिलाकर G-O-D God बनता है, जो बनाता है, जो समालता है और जो मिटा सकता है। संभालने वाली जो सकता है भगवान विश्णु को जो बार-बार धरती पर आउतार लेकर आते हैं। जब जब होई धरम किहानी बाड़ याशूर अधाम अभिमानी राम शिया राम शिया राम जय जय राम तब तब धरे प्राभो विविधा सरे राम हरा ही क्रपाने दि साजन पेरा। शिया राम शिया राम शिया राम जय जय राम भगवान विश्णु भगवान विश्णु श्री विश्णु भगवान धरती पर आउतार लेकर आते हैं। और परश्थितियों को बदलते हैं वे भगवान श्री विश्णु रिशियों के रिशी देवताओं के रिशी देव रिशी भगवान श्री नारत महराज को अपने स्री मुख से सुनाते हैं भगवान विश्णु ने देव रिशी महराज को जो बात सुनाई देव रिशी के द गव माता को जव खिला कर गंगा में गोमुत्र में निकलने वाले गोबर में निकलने वाले उन दानों को धोकर गंगा जल से धोकर उसकी रोटी और छाच बना कर खाई 24 लाख गायत्री महामंत्र एक साल में जिनोंने जपे इतनी उग्र तपश्या जिनोंने की उग्र तपश्या समाज के लिए विश्व के लिए राष्ट के लिए पीडित मानवता के लिए पतन में गिरी विश्व मानवता के लिए बिलकते समाज के लिए जलती दिशाओं के लिए तूटते राष्ट के लिए बिखरते मनुष्य के लिए उन्होंने अपनी तपश्या क और उस तपस्या का परिणाम कि भगवार विश्णू से दादा गुरु देव तक जो पहुचा शीमत प्रग्या पुरान का दिव ज्यान इस दिवग्यान में भगवान विश्णु से जब देवरिशी नारत कहते हैं प्रश्ण पूचते हैं तो देवरिशी नारत भगवान विश्णु को प्रश्ण पूचते हैं भगवान विश्णु उनको समाधान देते हैं या कि समस्याओं का समाधान क्या होगा प्रथम खंड के प्रथम दिवस के पावन प्रकरण में हमने आपने वो श्रवन किया है उसमें भगवान विश्णु देवरिशी नारद जी को कहते कि है नारद ज्ञान पक्ष के रूप में आपको पावन प्रग्यापुरान की कथा कर नहीं होगी ग्यान यग्य करना होगा तब देवरिशी नारद ने कहा कि भगवान मुझे पावन प्रग्या पुरान तो पता नहीं तब देवरिशी नारद से भगवान कहते हैं नारद समाधिस्त हो नारद समान तीनों का दिवग्यान उतर पड़ता है देवरिशी नारद को भगवान ने समाधिस्त कराया और हिमाले की उपत्तिकाओं में भागी रथी के तटपर नेमिशारण्य के दिव्वतिर्त क्षेत्रों में विबिन दिव्व स्थानों में रिशी महिर्शियों ने जो को दिव्व समागम किये उन समागमों से देवरिशी नारद को समाधिस्त करा के जोड़ा और वो दिव्व ज्यान उनमें उतरा संसार भी खुशाल हो और व्यक्ति भी खुशाल हो परमातमा का ये संसार खुशाल बने और व्यक्ति की आत्म तरकी भी हो ये दोनों काम कैसे सधे इसी विज्यानिक अध्यात्मवाद की कथा को पावन प्रग्या पुरान की केथा कहते हैं, उनिश्वा पुरान है, विज्ञानिक अध्यात्मा, we are representing scientific spirituality, it means what, कि संसार भी तरक्की करे, संसार भी सुन्दर बने, श्रेष्ट बने, संसार में अभाव मिटे, यह साइन्स है, और अध्यात्मिक्ता क्या है, अध्यात्मिक्ता यह है, कि व्यक्ति की चेतना भी उसी के अनुरूप में विक्सित हो, बाहर विकास हुआ, लेकिन अंदर विकास नहीं हुआ, तो विकराव हो जाएगा, अंदर विकास हुआ, बाहर अभाव रहा, तो व्यक्ति कस्टों में पढ़ा रहेगा, इसलिए रिश आज के मनुष्य के लिए क्या हो सकता है, रिशियों की रिशियों से चर्चा, रिशियों का रिशियों से पूछा गया प्रश्न और मानो समाज और मानो सम्विता के कल्यान के लिए, केवल भारत के लिए नहीं, दुनिया के छेसो करोड से भी ज्यादा लोगों के कल्यान के साथों महाध्दिपों के लिए हर अमीर गरीब उचे नीचे काले गोरे सब के लिए मानो मात्र एक समान एक पिता की सबसंतार मानो मात्र का कल्यान कैसे हो ये कथा पावन प्रग्या पुरान की कथा है समाज को समस्दारी इमानदारी जिम्मेदारी और बहादूरी कैसे दी जाए व्यक्ति परिवार समाज राष्ट कैसे खुशाल बने समाज कैसे स्वर्गी परिस्थितियों को उपलब्द हो और स्वर्ग से भी बढ़िया परिस्थितिया जिसे कहा जाए प्रग्या युग प्रग्या युग आने वाला है युगने ली अंगडाई प्रग्या युग आने वाला है सत्युग से भी स्रेष्ठ युग बाई और बैनों जहां बाई जगत और आंतरिक जगत दोनों पोशन पाने वाले हैं ऐसी पावन प्रग्या पुरान की कथा हम रिशियों के स्री चरणों में प्रार्थना करके श्रमन करने जा रहे हैं हम सब निमित्त मात्र है परंप जुकुरुदेव वेद मुर्ति तपोनिष्ट पंडिश शिराम शर्मा अचारजी बंदनिया माता भगवती देवी शर्मा सजल शद्धा प्रखर प्रग्या से हम सब को वो ज्यान दे वो आशिरवाद दे हम सब पर वो क्रपा करे अखंड दीप गाईत्री माता सब्त सरोवर गंगा मैया कुम्ब में पदारे सभी रिशी सब हम सब पाशिश दे हम आप तक इस दिव ज्यान को पहुझाने की अल्प सामर्थ प्राप्त कर सके लेकिन उसके पूर्व नवरात्री है नवरात्री में हम मा से भक्ति मांगे मा से प्रार्थना करे हमें वो भक्ति दे, शक्ति दे और भक्ती और शक्ति के सहरे ही हम मुक्ति को प्राप्त हो हमें भक्ति दो मा रिशी क्या कहते हैं माह में वह भक्ति दो संवे दिना से चल चलाई माह में वह शक्ति दो हर अने से जुझ जाई स्वार्थ से रह दूर मां सर्वार्थ में जीवन लगा दे पतन पीडा को मिटा कर नव स्रिजन के काम आए हमें भक्ति दो मां हमें शक्ति दो मां हमें वक्ति दो मां सतत साधना की तपन मागते हमें भक्ति दो मां हमें शक्ति दो मां सतत साधना की तपन मां में तेरे नदन भामो कुछ आपसे मांगते मां नदन भामो कुछ आपसे मांगते मां विमल ज्ञान की एक तपिरण मांगते हमें वक्ति दो मां सानि दन दसा सानि दन दमा माधमा दमारी वर नरसा दमाधान सारसा सानि दन दमा मां तन वक्ति दन न भामो कुछ आपसे मांगते तपिरण मांगते रिदय भावना से प्यार से भरे हो लगे दिल की पीर बन कर छलटने रिदय भावना से प्यार से भरे हो लगे दिल की पीर बन कर छलटने द्रभित हो उठें बातने दिल का दुखी लगे अश्र बन कर रयन में मचलने द्रभित हो उठें बातने दीन का दुखी लगे अश्र बन कर रयन में मचलने नहीं काम ना वासना चाहिए मां सतत साधना का वरण मांगते ही आमें भक्ति दो मां सानी घानी धासा, सानी घानी धामा तुम्ही वेद माता, तुम्ही देव माता, तुम्ही विश्व माता, तुम्ही भगवते हो तुम्ही वेद माता, तुम्ही देव माता, तुम्ही विश्व माता, तुम्ही भगवते हो पतन पाप से मुत करने तुम्ही दो, पतित पावनी हो, भागी रथी हो पतन पाप से मुत करने तुम्ही दो, पतित पावनी हो, भागी रथी हो, सारे जारी दापमा दापमा दर से नवर दान अनुदान कुछ चाहिए माँ, तुम्हारे चरन में शरन मागते हो हमें वक्ति दो, हमें शक्ति दो, सतत साधना की तपन मांगते हैं पतन भाम कुछ आप से मांगते मां, दिमल ग्यान की एक तिरण मांगते हैं हमें वक्ति दो, हमें शक्ति दो, सतत साधना की तपन मांगते हैं दिमल ग्यान की एक तिरण मांगते हैं तुम्हारे चरन में, तुम्हारे चरन में, शरन मांगते हैं पावन नवरात्री के सुवावसर पर, पावन गंगा के तठ पर, युगतीर्थ शांति कुझ में कुम्ब जैसे दिव्य सुवावसर पर, आप और हम, शक्ति की प्रार्थना कर रहे हैं शक्ति से शक्ति की प्रार्थना भाई और बहनों, आज की जो प्रग्यापुरान की कथा है, वो शक्ति की कथा है अर्थात, प्रथम खंड के छटे अध्याय का सत साहस संघर्ष प्रकरण साहस और संघर्ष का प्रकरण रिशी पिपलाद जी और महर्शी पिपलाद जी और महर्शी दुरवासा रिशी के बीच का जो सत्साहस संघर्ष प्रकरन है उस पर आज आप और हम चर्चा कर रहे हैं दिया जरूर जलाऊंगा चाहे मुझे इश्वर न मिले हो सकता है दीपक की रोशनी से किसी मुसाफिर को ठोकर न लगे ज्यान यग के लिए समर्पित जिनका जीवन सारा उन श्री राम चरण में विनम्र प्रणाम हमारा ज्यान यग के लिए समर्पित ज्यान की करांती की आज समाज को आवशक्ता है बाई और बेनो रोटी कपड़ा और मकान साथ साथ नेतिक उत्थान जब तक व्यक्ति को सदग्यान नहीं मिल जाएगा तब तक व्यक्ति और समाज खुशाल नहीं होगा छटे अध्याय में दुरवाशाजी महराज आरण्यक सत्र के जिग्यासू अग्रिम पंक्ती में बैठे हैं सेकड़ो रिशिवर बिराजित हैं श्रवन कर रहे हैं प्रश्नोत तरीका क्रम चल रहा है श्रीमान दुरवाशाजी महराज सभा के सत्र के अध्यक्ष महरशी पिपलाद जी से पूछते हैं दुरुवासावाच्य ब्रह्म विध्या प्रवर्तेही संबर्धनस्य प्रसंग के देवयद भवता प्रोक्तम क्रतार्थां बयमात्रतू तथा पेक्यम दुपश्यामो यसमंज समात्रयत संसारे व्याप्तवं दुर्भावई ही संगर्षम की विधो भवे देव रिशी भगवान पिपलाद जी महराज प्रश्न पूछ रहे हैं हे देव ब्रह्म विध्या सत्परवर्ती संवर्धन के प्रसंग पर जो प्रकास आपने डाला उससे हम सभी करतार्थ हुए पिछले सत्रों में रिशियों ने अलग-अलग प्रस्न पूछे हैं रिशियों की रिशियों से जो वारता है रिशी की रिशी से वारता है ज्यान, तप, परमार्थ, शेवा, भक्ति, निस्वार्थता, निश्कपटता, सद्चरित्रता का जो संगम होता है वो रिशी कहलाता है रिशी मीज दोज हो रिसर्च वेर अपनी आत्मा पर जो रिसर्च करते हैं और परमात्म तत्तों को उपलब्द हो जाते हैं उनी को रिशी कहा जाता है तो हेर शीवर ब्रह्म विध्या, ब्रह्म विध्या का मतलग गाईत्री महा विध्या, आत्म ज्यान जिससे प्राप्त हो सत्प्रवर्ती संबर्धन के प्रसंगों पर प्रकास डाला उससे हम सभी क्रतार्थ हुए फिर भी एक असमंजस बना हुआ है, इस संसार में सरवत्र, सम्व्याप्त, दुष्टता से किस प्रकार निप्टा जाए आसूरी आक्रमनों से आत्मरक्षा के लिए किन किन उपायों को किया जाना चाहिए कृपया यहाँ भी बताएं, सरष्टा की पवित्र सरष्टी में अधर्म का अस्तित्त किस कारण बना हुआ है, जो सारे जगत को पीडित कर रहा है दुर्वासारिशी बड़ा मार्मिक प्रश्ण पूछते है, हे भगवन हमने ब्रह्म विध्या को भी जाना, हमने आत्म कल्यान की भी बात की, हमने विश्व कल्यान की भी बात की, हमने इश्वर मिलल जैसे देवी अनुदान भी प्राप्त कर लिये, परंतु एक अडचन ब कर रहे हैं, हम धर्म भी कर रहे हैं, इश्वर मिलन के लिए भी सब लालाइत हैं, परंतु एक अडचन है, वो अडचन ये है, कि संसार में इस स्रश्टी में अधर्म क्यों व्यापता है, इस संसार में बुराईया क्यों व्यापता है, हे परमात्मा, आपकी स्रश्टी में इतने सुन्दर सुन्दर फूल खिले है तो उसमें काटे क्यों है इस संसार में इतने अच्छे अच्छे भोज्य पदार्त है तो उसमें विश्च क्यों है ये भगवान इस संसार में नदियों का कलकल जल बहता है तो उसमें नुकिले पत्थर क्यों है ये भगवान आसमान से जल बरसता है परन्तु कभी-कभी आसमान से उले क्यों बरस पड़ते है हे भगवान इस संसार में इतने ग्यानी तपस्वी लोग है पर लोगों को सताने वाले लोगों को रुलाने वाले लोगों को परेशान और हैरान करने वाले लोगों की भी तो कमी नहीं है महरशी दुरवाशा कहते है कि अधर्म क्यों इस संसार में है भाईयों सत्प्रवर्ती संबर्धन के साथ दुष्टता का प्रतिकार करना और दुष्प्रवर्ती निवारन की चर्चा किये बिना अध्यात्म और आत्म दर्शन की विवेशना पूरी नहीं हो सकती यदि संसार में बुराईया पनप्ती रही बुरे लोग बढ़ते रहे मंदिरों, मस्जितों, गिर्जों, गुरुद्वारों में उत्पात होता रहा लोग रुदन करते रहे बेन बेटिया परेशान होती रही बच्चे कस्ट पाते रहे बूडे और बुजुर्ग रोते रहे हमने देखा जिंदगी सिमट गई है कहा जाए, कहा बैठे, कहा करे, बसेरा के सरहदों के सरहदों में सरहदे सिमट गई है आज ये अधर्म क्यों बढ़ रहा है ये इतनी बुराईयां, इतनी दंडताएं क्यों पनप रही है और क्यों बढ़ रही है महरशी पिपलाद इस बात को बड़े ध्यान से सुनते है कि अध्यात्म की हमने चर्चा की परमात्मा की भक्ती की बात की ज्ञान भक्ती वेराग्य हमने जाना आत्म ज्ञान और आत्म कल्यान का रास्ता भी खोजा लेकिन ये जो अणचन है इस पर रेदी चर्चा न की गई तो बात पूरी नहीं होगी श्री पिपलाद वाच्य रुचेर भवता सक्ते रपे चात्र समर्थनम समाधानम्च सम्मानम ब्रह्म विध्या विदो वरम अनीतेहे प्रतिरोधोपी नीति पाक्ष समर्धनम एकमास्ते ततास्यापी महत्वं विध्यते दुरुवम्म महर्षी दुरुवासाजी की सहज प्रकृति और प्रवर्ति को देखते हुए दुरुवासाजी की सहज प्रकृति है लोग कहते हैं वो क्रोध करते हैं प्रिशी क्रोध नहीं करता है आम आदमी क्रोध करता है प्रिशी मन्यू दिखाता है मन्यू भगवान शिराम ने जब वन काल में प्रिशियों के आस्रमों के बाहर प्रिशियों की हड्डियों के धेर देखे तब भगवान ने क्रोध नहीं किया उनने कहा था निश्य चरहीन करहूं मैं उनने बुजा उठा कर गई थी कि मैं ये जो राक्षस है आतताई है इनको इस भूमी से मुक्त कर दूँगा वो कुरोध नहीं है वो मन्यू है कुरोध स्वार्थ से आता है और मन्यू परमार्थ से आता है कुरोध का कारण ही स्वार्त है कि मुझे मेरी चीज नहीं मिली मेरी इच्छा पूरी नहीं है तो मुझे गुस्सा आ गया और समाज की इच्छा पूरी हो यह देवताओं का काम और ऐसा कुरोध कल्यान कारी होता है जिसे मन्यू कहा जाता है तो रिशी दुर्वासाजी की तो सहज रत्ती है उनका सहज स्वरूप है कि अनीती के विरुद्ध कड़ा मोरचा लेना उनमोर Master Lucky के जन्म पर हमने खाया अन्म जहां का हमने पाया वस्त्र जहां के हमने पहने वो है प्यारा देश हमारा, देश की रक्षा कौन करेगा, हम करेंगे, हम करेंगे, समाज की रक्षा कौन करेगा, हम करेंगे, हम करेंगे, हम, हम मतलब we all, हम सब जो अच्छा चाहते हैं, we all जो भला चाहते हैं, we all जो कल्यान चाहते हैं, we all कि कोई बेटी घर से रात में निकल तो मम्मी पापा को चिंता नहो कि मेरी बेटी घर कब आई हूँ रास्ते में उसको कोई कश्टू तो नहीं होगा किसी बस में बैठे बुड़े व्यक्ति को किसी का डर न लगे छोटा बच्चा अपने घर से स्कूल के ने निकले तो स्कूल से समय पर लोट आए माता पिता को कई भय न हो कि कहीं बच्चे को कोई उठा न ले जाएगा ऐसा हम सब ऐसा सोचते हैं ऐसा हमारा समाज ऐसी सुंदर दुनिया और कितनी सुंदर दुनिया है बाई और बैनो इतनी सांदार इतनी सुंदर दुनिया और नहीं हो सकती जहां इतनी वेराइटी के फूल खिलते हो जहां इतनी नदियां बहती हो जहां पर बादल उमण घुमण कर हमारे लिए विबिन किस्म की डिजाइंस बनाते हो जहां पर कोयल आपके लिए हमारे गीत गाती हो जहाँ पर मदुमक्खियां हमारे लिए आपके लिए शहद लाती हो जहाँ पर चिडिया चहचाती हो जहाँ पर तितली रंग बिरंगे रंग लेकर आपके बच्चों का मनोरंजन करती हो कितना सुन्दर संसार है ये इस सुन्दर संसार में इतना डर क्यों है भाई अच्छे लोग बुरे लोगों के द्वारा क्यों सताए जा रहे हैं बस में सौ लोग बैठे हैं दो चार उद्दंड लोग पूरी बस को परेशान कर रहे हैं बड़े बड़े आच्रमों को दो चार लोग परेशान करने लगते हैं नदियों को दस बीस पचास लोग प्रदुशित कर देते हैं भगवान की सुंदर शृष्ठी को कुछ मुठी बर लोग खराब करने में जुड़ जाते हैं तो प्रश्ण तो उठता है और उठना भी चा जिन्दा है इदि समाच जिन्दा है और इदि राष्ट्र जिन्दा है तो उस राष्ट्र को जिन्दा दिखना चाहिए और जिन्दे आदमी के पहचान यह नहीं है कि वो दूसरों को दबाए जिन्दे आदमी के पहचान यह है कि वो न बुरा करेगा न वो बुरा सहन तो अनिती के विरुद्ध कड़ा मोर्चा लेना दो पहलू है बाई और बेहनों जिंदगी के जिंदगी वड़ी खुबसूरत है इस खुबसूरत जिंदगी को रिशी होकर अध्यात्मवादी होकर आत्मा के इस्तर पर पहुँचकर ही आनन्द लिया जा सकता है बहुतिक जगत केवल बहुतिक वादी होकर हम इसका आनन्द नहीं ले सकते जितना योगी जीवन का आनन्द लेता है वो भोगी नहीं लेता है बोगी तो भोग करके जीवन को खत्म करता है लेकिन योगी उस परमतत्व का आनन्द लेता है आत्मग्यान मनुष्य का पुद्ध अधिकार है वो रिशी लेता है आत्मग्यान। भाइयों और बैनों यदि हम आत्मग्यान की चर्चा करें भक्ति की चर्चा करें तपशा की चर्चा करें परंतु हमारे आसपास फैले दुख कष्टों के निवारण के लिए हम कोई प्रयास न करें तो फिर समाज स पंतुलित कैसे होगा। को कस्ट से मुक्ति दिलाने हैं तुँ हमें भी प्रयास करना। इसलिए किसी कभी न कहा है। युग युग से हम खोज रहे हैं। रिशी क्या कहते हैं। युग युग से हम खोज रहे हैं। सुरपुर के भगवान को। चिंत न खोजा अब तक हमने। युग युग से हम खोज रहे हैं। सुरपुर के भगवान को। चिंत न खोजा अब तक हमने। दर्दी के इंसान को। युग युग से हम खोज रहें। चर्चा ब्रहम ज्यान की करते। किंत पाप से तनक न जरते। राम नाम जपते हैं जुख में। साथ हैं रावण के सुख में। लकडी पूजी लोहा पूजा। पूजा है पाशान को। चिंत न पूजा अब तक हमने। धर्दी के इंसान को। चुग युग से हम खोज रहें। चुग युग से हम भगवान को। किंत न खोजा अब तक हमने। धर्दी के इंसान को। किंत न खोजा अब जग हमने। धर्दी के इंसान को। युग युग से हम भज रहें। महर्षि पिपलाद ने हसते हुए कहा। आपकी रुची और रुजान का भी ब्रह्म विद्ध्या में समुचित समाधान, सम्मान और समर्थन है। भाई और बहनों, अनीती के विरुद्ध कड़ा मोर्चा बनाना ये भी आवशक कार है। ब्रह्म विद्ध्या वो साधना विद्ध्या के जितने भी गरंथ हैं। हम आज दो गरंथों का उल्लेक उसमें करेंगे। एक श्रीमत भगवत गीता और दूसरा दुर्गा शप्त सती। दोनों गरंथों में साधना समर्थ को अनीती प्रतिरोध की विवेचना के रूप में बताया गया है। अनीती प्रतिरोध की विवेचना इन गरंथों में बगवत गीता में और दुर्गा सब्त शती में बराबर उसका उल्लेक होता है। और गीता में भगवान ने एक सब्द प्रियोग किया है युद्धस्व इस्थान इस्थान पर ये सब्द आया है युद्धस्व अर्थात युद्ध करो लड़ो लड़ना पड़ेगा लेकिन किसके लिए लड़ना पड़ेगा क्यों लड़ना पड़ेगा अनीती के विरुद्ध लड़ना पड़ेगा अधर्म के विरुद्ध लड़ना पड़ेगा बुराईयों के विरुद्ध लड़ना पड़ेगा अज्ञान से लड़ना पड़ेगा और इस बिलकते समाज को ये समाज ही भगवान का विराठ रूप है कि इश्वर को आपको खोजना है तो आपको इश्वर मनुष्य के रूप में मनुष्य के भीतर मनुष्य रूप में आपको दिखाई देगा The neighbor to whom we see daily we cannot love Then how we can love the God to whom we have not seen yet वो लोग जिनको हम रोज देखते हैं उनके दुख कस्ट से हम प्रभावित नहीं होते उनसे हम प्रेम नहीं करते फिर भला बताईए उस इश्वर से कैसे प्रेम करेंगे जिसे आज तक आपने हमने देखा नहीं है जिनको हम देख रहे हैं पहले उनसे मुहबत कीजिए, उनसे प्रेम कीजिए, उनके कस्टों का निवारण कीजिए, ध्वन्स और स्रजन, सुधार और दुलार, भागवत सत्ता के दो पक्षे, बगवान के दो पक्षे, बगवान स्रजन करता है, तो वहीं ध्वन्स भी होता है, बगवान जहां दुल भाईयों आदमी को दो मोर्चों पर लड़ाई लड़नी पड़ती है पहला मोर्चा अंदर के कूस असकारों से हमारे अंदर जो कूस असकार हैं पहले हमें उन से लड़ना होगा अपना स्वार्थ, अपना अज्यान, अपनी कमजोरिया, इंद्रियों की कमजोरिया, विचारों की कमजोरिया, भावनाओं की कमजोरिया और आदमी भीतर ही भीतर, बाहर से वो बड़ा ताकतवर दिखाई देता है, परंतु अंदर कितना कमजोर है कि खाना खाने बैठता है और थाली में नमक न हो तो थाली को उठा के फेक देता है कितना कमजोर है आदमी आदमी संकल्प लेता है कि मैं नमक नहीं खाऊंगा लेकिन वो एक बार चक ही लेता है आदमी कितना कमजोर है कि वो सोता है तो दो अलार्म भर के सोता है एक चार बजे का और एक साड़े चार बजे का कि मैं साड़े चार बजे उठूंगा चार बजे नहीं उठ पाया तो तो अपने अंदर के कुछ श्कारों से लडाई और फिर बाहर के आक्रमणों से लडाई विशी पिपलाद कहते हैं कि ध्वंस और सरजन, सुधार और दुलार ये दोनों भागवत सत्ता के दो पहलू है हे दुरवाशा जी महराज पिपलाद जी कहते हैं कि इस संसार में जो हमको अधर्म दिखाई देता है वो अधर्म मानव के लिए क्यों जरूरी है संसारे वांचनियत्वा मत एवत विध्यते सहान भूतिम कुरियांत न्याय निष्ठाम प्रती सदा समर्थने चत अस्याही प्रखरम तत पराक्रमं कर तुम्च प्रेरये रात्रिनोचे दिनस्यच पिपलात जी महराज दुर्वासा जी महराज के प्रश्ण का जबाब देते हुए बात को आगे बढ़ाते हुए कहते हैं कि संसार में जितनी भी अवान्चनिता हैं जितनी भी अवान्चनिता हैं जितनी भी बुराईयां इस संसार में हैं वह इसलिए हैं कि न्याय निष्ठा के प्रती सहानुभूती उभारी जा सकें और उसके समर्थन में प्रखर पराक्रम करने की प्रेरणा दी जा सकें बाई उनकी कीमत कौन पहचानेगा यदी अनिती का अस्तित्व नहीं होगा तो नीती की गरिमा को लोग क्यों पहचानेंगे यदी अंधेरा नहीं होगा तो उजाले की कीमत लोगों को कैसा पता चलेगी यदी बीमारिया नहीं होगी तो स्वास्थ क्या होता है ये कैसे पता चलेग अगनी और शीतलता दोनों का अपना महत्व है शीतलता की कीमत हम समझ पाए इसलिए अगनी है और अगनी की कीमत हम पहचान पाएं इसलिए शीतलता है जो सुई किसी को कष्ट देती है चुब जाये तो लेकिन वही सुई आपको और हमको कोविट का इंजेक्शन जब लगा हमको कोविट का इंजेक्शन आपको भी लगा हो कैसे मुश्करा रहा है सब देखी तो कोविड का इंजक्षन जो आपको लगा उसमें वो सुई चुभी है उस चुभन को हाप आपने हमने सकारात्मक रूप में लिया है इसलिए रिशी कहते हैं यदि रोग ही न हो तो चिकिसा विज्ञान की स्थापना कैसे होगी यदि अधर्म के रहते धर्म की स्थापना का प्रयास न हो तो फिर धर्म की स्थापना कैसे होगी अज्ञान की हानियों से बचने के लिए ही मनिशी लोग ज्ञान की साधना की चर्चा करते है इसी प्रकार स्रश्टा ने अनावशक एवं हानी कारक लगते हुए भी संसार में अवांचनी ताओं का अस्तित्व रखा है ऐसा समझो दुर्वासाजी ने प्रस्ण पूछा था इस संसार में अधर्म क्यों है तब भगवान पिपलाद जी महराज दुर्वासाजी के इस प्रश्ण का जबाब देते हुए कहते हैं कि अनावशक एवं हानी कारक लगते हुए भी संसार में स्रजन के पोशन के लिए और संसार में अच्छाई की स्थापना के लिए इन चीजों की आवशक तापड़ती है बाई और बहनों भगवान एक परिक्षक है या यू कहें भगवान एक डिरेक्टर है इस होल वल्ड इस थिएटर दिस होल वल्ड इस थिएटर लाइफ इस पिक्चर God is a director and we are actors ये सारे जीवन का चलचित्र ये सारे संसार की एक फिल्म चल रही है और उस फिल्म का जो डाइरेक्टर है भाहियो भेनो वो परमात्मा है और मनुष्य उसका एक्टर है उसको एक्षन करने के लिए जब फिल्म शुरू होती है फिल्म का शुटिंग होती है तो डाइरेक्टर उसको ये ही कहता है एक्षन करो शुरूआ और वो एक्षन करता है और जब वो शान्दार एक्टिंग करके दिखाता है पिता का रोल, भाई का रोल, मा का रोल, बेटे का रोल, शिक्षक का रोल, संत का रोल, शहीत का रोल, सुधारक का रोल और जब वो अपने रोल को बढ़िया करके जाता है जैसे फिल्म हीट होती है लोग तालिया बजाते हैं बाहियो बेनों और जब व्यक्ति भी इस प्रकार से अन्याय और अनिती के खिलाप लणते हुए समाज में धर्म की स्थापना करता है तब परमात्मा रूपी डायरेक्टर भी बहुत खुश होता है और उस जीव को जीवन मुक्ती का पुरुषकार देता हुआ चला जाता है बाहियो बेनों इसलिए कहा है कि ये जूजने का माद्दा भगवान एक परिक्षक है और वो चाहता है कि उसका बेटा और उसकी बेटी नर और नारी मानो मात्र उसके बेटे और बेटी शामर्थवान बने और जब जूजने का माद्दा अंदर से आता है प्रकरता जब अंदर से आती है तब क्या होता है व्यक्ति मजबूत बनता है व्यक्ति जितना सुखों में मजबूत नहीं होता उतना व्यक्ति दुखों में मजबूत बनता है और आज आप देखिए कोरोना के कारण सुख भोग ज्यादा करने वाले लोगों की इम्मिनिटी कम पाई गई है ऐसा लोग कहते हैं हम यह नहीं कह रहें कि सुख नहीं होना चाहिए सुख सब को होना चाहिए परंतु ज्यादा सुखों में जीव की जीवनी शक्ति कमजोर हो जाती है जीवनी शक्ति जो बच्चे नाजों से नकरों से पलते हैं और जो बच्चा जंगल के अधिवासी शेत्र में पलता है दोनों की ग्यान, नौकरी, धन संपदा में कमी पेशी हो सकती है लेकिन उस व्यक्ति की जीवनी शक्ती और निडरता उसमें जितनी होगी शायद वो उतनी इसमें नहीं होगी तो बुराईया और अवांचनिता हैं अर्था बुराई मतलब अवांचनिता अनावश्चक होते हुए भी विद्धिमान है ताकि नीती की स्थापना की जा सके किसी कभी ने कहा है हदे शहर से निकली तो गाउँ चली कुछ यादे मेरे संग पाउँ पाउँ चली सफर जो धूप का हुआ तो तजुर्बा हुआ वो जिन्दगी ही क्या जिन्दगी जो चाउँ चाउँ चली भाईयों जिस जिन्दगी में कष्ट न हो जिस जिन्दगी में संगर्शन आता हो वो जिन्दगी कैसे खुशाल हो सकती है माता बेनों भाईयों मानवी बुद्धी सहजी सोचती है कि आवांचरिता अनावश्चक होते हुए भी क्यों विद्धिमान है तब रिशी बड़ी मारमिक बात बताते है कि नीती की स्थापना की प्रेणा मिल सके इसलिए जरूरी है पावन प्रग्या पुरान में शस्टम खंड में दुर्वासाजी महराज और पिपलाद रिशी के संबाद में प्रग्या पुरान में उल्लेक आता है कि एक उपवन में गुलाब का फूल अपने सौंदर एको बिखेर रहा था एक यात्री उदर से निकला और बोला कितना सुंदर फूल है लेकिन काटों से गिरा बैठा है विचारा फूल ने उत्तर दिया आपका कथन उचित नहीं है भगवन मेरी सुरक्षा इनी काटों से हो रही है जहां फूलों से शुस्मा बढ़ती है वही आकरमन कारियों से ये काटे ही मेरी रक्षा करते है नहीं तो मेरा अस्तित्व ही खत्रे में पड़ जाए कि फूल है तो काटों का होना भी जरूरी है काटों का अपना इस्थान है और फूलों का अपना इस्थान है जहां फूल काम में आते हैं वहां फूल का ही उप्योग होगा और जहां काटे काम में आएंगे वहां काटों का ही प्रियोग होगा फूलों के महत्व को घटाया नहीं जा रहा फूल ही सरवत्र पुझ है पर काटे उनकी रखवाली के लिए है स्वामी रामतीर्थ से किसी ने पूछा कि भारत के पिछडनेपन का क्या कारण है उन्होंने कहा भारत वर्ष की भोतिक उन्नती इसलिए नहीं लुड़ गई कि लोग यहां पर धर्म और परमार्थ निष्ट होते हैं वरन भारत की विक्षित और हरी भरी फलवारिया मद्ध काल की विलासिता के कारण लुड़ गई यह अनिती और अत्याचार का भी एक सुरूप विलासिता है भारत में एतनी धर्म निष्टा और परमार्थ निष्टा होने के बाद भी भारत वर्ष ने लाख कस्ट और दुख सहे हैं तो स्वामी रामतिर्थ कहते हैं कि लोगों की विलासिता के कारण भारत कमजोर हुआ और उनके आसपास काटों और जाडियों की बाड नहीं रही काटों और कस्टों और जंजावतों की जाडियों के बीच ही जीवन सुर्ची पाता है तुम्हें मुबारक हो धर्म और सस्कृती जीवन के उच्चादर्ष भौतिक उन्नतियों की तुमी रक्षक हो तुम दूर न होना ताकि मेरे देशवासी निरंतर फलते और फूलते रहें महर्शी स्वामी रामतिर्थ बड़ी मार्मिक बात कहते है कि कष्ट जीवन का अंग है और कष्ट मनुस्र को उचा उठाते हैं उसे महान बनाते हैं व्यायाम भवे न ये तू युद्ध्यन ते ही परस्परम शूरा वीरास्च जायन ते बलिष्ठा नात्रसन सयाहा महर्शी पिपलाद कहते हैं कि व्यायाम शाला में दैनिक रूप से परस्पर जूजने से ही शूरवीर बलिष्ठ होते हैं इसमें संधे नहीं पराक्रम मनुष्य का महत्तपूर गुण है उसे संगर्ष द्वारा ही उभारा जाता है ऐसा आउसर ना आने पर मनुष्य की प्रतिभा और प्रकरता से वो वन्चित रह जाता है जिससे वो गया गुजरा दीन ही जीवन ही जी पाएगा जागरूगता, ततपर्ता और प्रकर्ता ये तीनों गुण न्याय के समर्थन में अन्याय से जूजने पर ही विक्सित होते हैं तीन गुणों की बाद रिशी पिपलाद जी कह रहे है कि ये तीन गुण आने पर ही न्याय के समर्थन में अन्याय से जूजने की ताकत विक्षित होती है तीन गुणों का वरणन रिशी पिपलाद जी कह रहे है पहला है जागरूगता व्यक्ति अनिती के खिलाप, बुराई के खिलाप कैसे जूज पाएगा उसके लिए कोई शरीर बहुत हश्ट पुष्ट हो जरूर नहीं हमारे हाँ अनिती से जूजने के लिए, बुराईयों से संगर्श करने के लिए नर नारियों की तो बात छोड़ दीजिए, बालक व्रद्दों की तो बात छोड़ दीजिए हमारे हाँ पर भारती और सस्कृती का इतिहास इतना गवरोशाली है कि यहाँ पर पश्वों और पक्षियों ने भी संगर्श किये रामान जी में बड़ा मारमिक प्रसंग आता है बड़ा ही मारमिक प्रसंग है बुडे, गिदराज, जटायू जी महराज, बुडापे में बगवान का नाम जप रहे है और एक कोई बलशाली किसी विमान में, किसी इस्त्री का हरन करके ले जा रहा है जटायू जी महराज पैचान नहीं पा रहे कौन है लेकिन जब करुण चितकार, चीक पुकार मचती है तब चीक पुकार की आवाज सुनकर जटायू जी पंक फड़ पड़ाते है और दोड पड़ते है, उड़ पड़ते है, वो क्या देखते है मा जानकी का हरन करके रावन ले जा रहा है रावन बलशाली है, रावन के पास विविन आस्त्र स्त्र आयुद है वो गड़ा माया भी है लेकिन एक पक्षी मुकाबला करता है और जटायू जी महराज कहते है रे रे दूष्ट ठाड किन होई निर्भय चले सीन जान ही मोही राम सिया राम सिया राम मुझे जे राम आवत देखी कृतांत समाना फिर दसकंधर कर अनुमाना राम सिया राम सिया राम मुझे जे राम रे रे दूष्ट रुख तूँ मैं अभी आता हूँ और भाईयों सीता माता को बचाने के लिए अन्याय और अत्याचार के विरुद्धेग पक्षी जटायू जटायू देव रूप थे लेकिन वो उस समय पक्षी रूप थे और वो खड़े हो गए उन्होंने आदर्श उधारन प्रस्तूत किया के एक पक्षी भी यदि चाहे तो बुराई का मुकाबला कर सकता है मता बेनोवाईयों और कहते हैं रावन से जटायू जी महाराज का युद्ध हुआ और रावन ने अपनी तलवार चलाई पंक कड़ गए और वो धराशाई हो गए जमीन पर बगवान बगवान शिराम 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 कहते हुए वो जमीन पर खुन से लटपत सने हुए है ऐसी मृत्यू उस मृत्यू से बहुत अच्छी है जो फूलों की सेज पर बैठ कर आती हो बाई और बहनों ये मृत्यू सोभा किशालियों को भी सोभा किशालियों को ही प्राप्त होती है जो देश, समाज, राष्ट और विश्व की रक्षा के लिए मृत्यू आती हो ऐसी मृत्यू ततकाल हमको मौक्ष दिलाती है क्योंकि जिस समय उस समय जो चेतना जिस उच्चा वस्था में होती है मैयो मैनों इतिहास गवा है बगवान राम जब माजानकी को ढूनते हुए आए तब उन्होंने वहाँ पर राम नाम जपते खून से लत्पत जटायू जी महराज को देखा और जटायू जी महराज को उन्होंने अपनी गोद में लिया उनके उपर हाथ घुमाया और उनसे पूछा आप ने देखा है जानकी को बाईयो तब जटायू जी महराज बक्त भाव में बगवान शिराम की गोद में ये गोद बगवान की गोद किने प्राप्त होती है जो देश समाज और विश्व के कल्यान के लिए अपने को आहुत कर देते है रोज हजारों लोग रोड में एक्सिडेंड में कुचले जाते हैं लेकिन देश की सीमा पर आतंकवादियों से मुकाबला करते हुए जब सैनिक शहिद होता है तो हम और आप सब कहते हैं जैहिन भारत माता की जै और तिरंगे में लपेट कर तिरंगे में लपेट कर शव सम्मान के साथ तोप की सलामी के साथ अगनी को समर्पित किया जाता है या जो जिस धर्म वाला होता है उस धर्म के रिती रिवात से समर्पित किया जाता है भगवान की गोद में शिराम की गोद में भगवान शिराम की गोद में जटायूजी महराज है और वो कहते है कि इस दिशा में रावन मा जानकी को ले कर गया है राम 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 और भगवान की गोद में जटायू जी महराज अपना शरीर छोड़ देते हैं बैकुंट धाम को पधार जाते हैं भाईयों भगवान शीराम अपने पिता के अंतिम समय में उनका अंतिम संसकार नहीं कर पाए लेकिन एक जटायू पक्षी जिसने समाज और राष्ट के लिए एक अबला के लिए माजानकी के लिए उस समय वह अबला के रुप में चितकार रही थी उनके लिए अपनी कुर्बानी दे दी उस व्यत्ती को उस चेतना को उस पक्षी को भगवान अपनी आँखों से उनकी करुणा उमड़ पड़ती है उसके त्याग को देखकर और भगवान अपनी आँखों से उसके उपर अभिशेक कर रहे है मान लिजे जलान जली कर रहे हैं मान लिजे उसके दुख कष्टों को दूर कर रहे हैं कितना बड़ा त्याग और बलिदान कि भगवान की गोद में भक्त है और भगवान की अश्रुधारा बह रही है भाईयों ऐसा सोभाग्य अनिती से जूजने वालों को प्राप्त होता है इसलिए कहा कि पहली चीज है जागरूगता दूसरी चीज हैं ततपरता और तीस्री चीज है प्रकरता जागरूगता का मतलब अवांचिनिता और वांचिनिता को पहचानने की क्षमता जो जागरूख है वो कौन है कि अच्छाई और बुराई को जो पहचानता हो दूसरा कारे को उत्तमता से करना जानता हो और तीसरा कहीं काम खराब न हो जाए इस प्रतिष्ठा से काम को करना ये तीन चीजे जिसमें होती है वो जागरूख होता है वो जागरूख कहलाता है और दूसरी चीज ततपर ततपर का मतलब नेड़े लेना तुरंत और क्रियाणवेन की शम्ता को विक्सित करना लगन इस्पूर्ती सरम सीलता के समन वैसे किसी कारे को प्रतिष्ठा का प्रश्ण बना कर करना ऐसा जो व्यक्ति होता है वो तत्पर कहलाता है और तीसरा प्रखर न्याय की रक्षा है तो किस प्रकार से मोर्चा लेना चाहिए इस सम्ता का विकास जिसमें होता है उसको प्रकर कहा जाता है तीन गुण जागरूकता ततपर्ता और प्रकर्ता जागरूकता का मतलब बुराई और अच्छाई में पहचान होना ततपर्ता का मतलब तुरंत रिर्णे करना पिक डिसीजन कि हमें ये करना है ये मुसीबत में पड़ा हुआ इसके हमको मदद करना है हमारा कितना भी नुकसान हो जाए और तीसरा नियाय की रक्षा के लिए मोर्चा ले लेना ख़़े हो जाना अलग निरंजन कह देना जो हाथ में है वो लेकर चल पड़ना बाईयों संसार संगर्ष का रंगमंच है और इसमें व्यक्ती समुदाय और राष्ट अपने सिध्धानतों आदर्षों की रक्षा के लिए संगर्ष रत होकर अपनी स्रेष्टता बनाए रखने का प्रियत्न करते हैं और सत्य न्याय और आदर्षों से वे लड़ते हैं सत्य न्याय आदर्षों से वे लड़ते हैं और जो इनके सहरे लड़ते हैं वो कभी भी हारते नहीं है इसलिए अंगत जी रावन के दरबार में जब जाते हैं तो जागरूक और प्रखरता का अद्बुत समन्वय अंगत जी में हमको आपको देखने को मिलता है उनके चरित्र में देखने को मिलता है कि अंगत जब रावन के दरमार में पहुँचते हैं तो बहुत सारे सम्माद होते हैं उनमें महत्तुपूर बात यह है कि अंगद जी अपना पाउं जमा देते हैं और पाउं जमा देते हैं और वो कहते हैं कि यदि आप मेंसे कोई भी भगवान शिराम में सत्त निष्ठा में भगवान के आदर्शों में अच्छाई में उनको इतना भरोसा है कि यदि मेरा पाउं कोई हिला देगा उठा देगा तो मैं हार कर जला जाओगा बगवान की ओर से उन्होंने इतनी बड़ी रिस्क लिए आदर्शों के दम पर ही लिए सारे लोग आए अंगत जी का पाउं हिलाने कोई पाउं को हिला नहीं पा रहा है रावन भी आता है और जब रावन पाउं चूने लगता है पाउं पकड़ने लगता है पाउं पकड़ने के लिए पाउं चूना पड़ेगा तो अंगत जी पीछे अड़ जाते है मेरा पाउं चूने से कोई फाइदा नहीं रावन जिनके चरणों में जाकर जीव सद्गती को उपलब्द होता है अंगत ने जब ये बात कही तो रावण ने कुट नितिक चाल चली और ये कहा तुम तो जानते नहीं अंगत जिस राम ने तेरे पिता को मारा तो उनी की साहिता कर रहा है मेरे मित्र का पुत्र होकर भी तुम उससे बैर कर रहा है अंगत हसे और कहा अन्याई से लड़ना और उसे मारना ही सच्चा धर्म है चाहे वे मेरा पिता हो अथवा आप ही क्यों नहों अंगत के ये तेजस्वी सब्द सुनकर रावन को कोई जबाब देते न बना बाई और बैनों अश्टावकर जी महराज राजा जनक के कुल गुरू थे धर्म गुरू थे जब वो धर्म गुरू नहीं बने थे तब एक घटना घटी थी राजा जनक मिथलापुरी में राजपत पर होकर उनका उनकी सोभायात्रा निकलनी थी जुलूस निकलना था राजा निकलने वाले हैं इसलिए सारे रास्ते ब्लॉक कर दिये गए सेना लग गई और कोई बीच में न आये राजपत को खाली करा लिया गया पति को उसे सुननी कर लिया गया सोभायात्रा निकलने वाली अस्टावकर जी वहां से निकल कर जा रहे थे और अस्टावकर जी को भी कहा गया हटो किनारे हो जाओ तो उनने हटने से इंकार कर दिया और कहा प्रजा जनों के आवश्यक कारियों को रोक कर अपनी सुविदा का प्रबंद करना राजा के लिए उचित नहीं है राजा आनिती करे तो ब्राह्मन का कर्तब है कि वो इसे रोके और समझाए तो आप राज्या दिकारी गन राजा जी से मेरी ये बात पहुचा देना कि अनुपयुक्त को हम नहीं मानते हम बुरी बात को नहीं मानते और हम इंकार करते हैं और हम हटेंगे नहीं राजपत पर ही चलेंगे राज्या आदिकारी कुपित हुए उन्होंने अश्टावकर जी को बंदी बना लिया जब राजा के पास ये बात पहुची राजा जनक जी के पास ये बात पहुची तो जनक जी ने सारा किस्सा सुना और किस्सा सुनने के बाद अश्टावकर जी की इस निर्भिक्ता से उनको अपनी गलती को समझने और सुदरने का आउसर मिला और फिर वो उनके पास गए उनको उन्होंने प्रणाम किया और उनसे कहा कि आज से आप राजगुरु रहेंगे और इसी निर्विक्ता से सदा न्याय पक्षकाप समर्थर्न करते रहना और उन्होंने प्रार्थना को स्विकार किया और ऐसे न्याय प्रिय ऐसे अनिती के खिल प्रशस्त कराएार भाहिव और बहनों का समर्थराम दास जी के जीवन में भी ऐसी घटना घटी जब वो शाधी के मंदब में थे और उनको कहा गया वर्वदू सावधान सावधान जब सावधान शब्द बोला गया तो रामदास जी महाराज सावधान हो गए उनने सोचा की सावधान मने कोई मुश्किल आ सकती है उनकी चेतना उस समय जागरत हुई और वहां से निकल पड़े भाग गए और उनोंने युग को बदलने की साधना प्रान्ब की जब दूसरे संत महात्मा जन जीवन की दूर्दशा यवनों के अत्याचार से आख बंद करके ध्यान से मुक्ती का काम कर रहे थे ध्यान से मुक्ती कि मुझे ध्यान से मुक्ती हो ध्यान से मुक्ती हो जाए उस समय समर्थ गुरु रामदास ने शिवा जी महराज को साथ लेकर गाओं गाओं में घूमकर हनमान मंदिरों की व्यायाम शालाओं की स्थापनाई कराई और वे समर्थ गुरु रामदास के नाम से विख्यात हुए जै समर्थ रगभीर गुले समर्थ गुरु रामदास जी महराज की गुले शत्रपती शिवा जी महराज की और भाईयो और बैनो बंकिम चंदर चटोपाद्याय ने जब आनंद मठ नाम का उपन्यास लिखा उस आनंद मठ में देश भक्त सन्यासी दल की कता है जो देश को गुलामी से मुक्त कराने है तू गुप्त रूप से सैनिक तयारी करते है और लड़ते लड़ते अपने प्रणों की आहुती दे देते है और उसी से मंत्र निकला है प्रखर मंत्र और वो प्रखर मंत्र भारत का मंत्र बना वंदे मातरम हम सब बड़े गर्व और गौरोव से कहते हैं वंदे मातरम बगत सिंग वंदे मातरम बोलते हुए फासी के फंदे को चूम लेते हैं वंदे मातरम बोलते हुए सुभास चंद्र बोज आजाद हिंद फोज खड़ी कर देते हैं और तुम मुझे खूज लो मैं तुम्हे आजादी दूगा काव जैघोश करते हैं वंदे मातरम बोलते हुए बापू करांति खड़ी कर देते हैं वंदे मातरम बोलते हुए हमारे करांति कारी देश के लिए कुर्बान होते हुए चले जाते हैं ऐसा साहस प्रकर और प्रकति रिशील लोग ही कर सकते हैं जिन में जाग रुपता तत्परता और प्रकरता का गुण होता है रिशी क्या कहते हैं वंदे मातरम् वंदे वंदे मातरम् वंदेमात शुजनाम सुपनाम् मलय जशेतरा सर्शेशामला मातरम बंदे मातरम बंदे मातरम बंदे मातरम सोब्रजात्स्रिनाम पुलकितयामिनी पुल्लकुष्मितय द्रमदलसोबिनी सुहासनी सुमधुरभासदी सुखदाव बंदा मातरम मातरम बंदे मातरम बंदे मातरम इमेत्रयोगुणा न्याय पक्षमा ब्रिष्य सर्वता युध्ययमाने भजन्त्याशू विकासं तुमहा मुने इसी प्रकार व्यक्ति का व्यक्तित्य निखरता है वंदे मातरम बोलकर साहस के धनी एक ध्यान से मुक्ति चाहता है और दूसी तरफ समाज के पीड़ा और पतन को दूर करके अपने जीवन की मुक्ति का रास्ता ढूनता है जो मुश्करा रहा है उसे दर्दने पाला होगा जो जल रहा है उसके पाउं में छाला होगा बिना संघर्स के इंसान चमक नहीं सकता जो जलेगा उसी दिये में तो उजाला होगा जो जलेगा उसी दिये में उजाला हो सकता है बाई और बैनों जलना होगा हमें समाज के लिए रिशी दुर्वासाजी महराज के प्रश्ण पर पिपलाद जी महराज कहते हैं पिपलाद जी महराज कहते हैं अज्ञान और अभाव इसी स्रेणी में आते हैं पिपलाद जी महराज ने तीन देवता बताए हैं ज्ञान कर्म और उदारता ये तीन देवता हैं और असुर तीन बताए उन्होंने अज्ञान अभाव और अन्याय ये तीन असुर हैं और अनादिकाल से इनके बीच में संगर से चल रहा है ये ही देवा सुर संगराम है और जो इससे बचने का प्रयास करेगा मोहगरस्त अरजुन की तरह भर्षना उसे भी सहन करनी पड़ेगी कोई संगर से से बचना चाहे तो भी नहीं बच सकता जब अरजुन ने भी अपने बान धनुश रख दिये और रत के पीछे जाकर अरजुन बैठ गए तब भगवान ने भी यही कहा था इस समय असमय जिस समय नहीं आना चाहे उस समय तुम्हारे पर यह क्या खुमारी चड़िये तुम मोगरस्त क्यों हो रहे हो भर्षना सेहन करनी पड़े बगवान ने अपने सखा को अपने शिश्य को लताड़ा और खड़ा किया युद्ध के लिए युद्ध करो युद्ध और भाईयों अरजुन ने फिर युद्ध किया और इतिहास आप जानते हैं तो तीन देवता हैं पहला ग्यान जिस ग्यान के द्वारा अग्यान की लड़ाई हो रही है और ग्यान सतत अग्यान को मिटाने में लगा हुआ है कर्म सद कर्म लगातार अभावों को मिटाने में लगे हुए हैं क्योंकि जब तक कर्म नहीं किये जाएंगे तब तक बाई और भेनों अभाव कैसे मिटेंगे इस संसार के विक्ति की जेब खाली रहेगी विक्ति का घर खाली रहेगा विक्ति को खाने को दाना नहीं होगा और जब विक्ति पुर्शार्थ करता है कर्म करता है तब ही धर्ति को चीरता है तब ही धर्ति माता अपने पुत्रों के पुर्शार्थ पर गेहू के धान के धेर लगा देती है जब व्यक्ति कर्म करता है तो कुवों से पानी निकलने लगता है जब व्यक्ति पुर्शार्थ करता है कर्म करता है तब रोटी कपड़ा और मकान की व्यवस्ता होती चली जाती है पिपलाद जी बड़ी मारमिक बात कह रहे है कि तन्मयता, तपरता, जागरुकता, प्रखरता ये गुण तो होना चाहिए परन्तु तीर देवता हमारे जीवन में और होना चाहिए ग्यान, कर्म और तीसरी चीज है उदारता उदारता से ही अन्याय को मिटाया जा सकता है देश की सीमा पर जो सैनिक रखवाली करते हुए शहीद होते हैं खबरदार को ये बात मत कहना कि वो नौकरी के लिए सैनिक बनाए बाईयों, वो नौकरी के लिए सैनिक नहीं बनाए उस व्यक्ति के भीतर राष्ट की रक्षा का जजबा है किराये के पैसों से आप गुंडे और आतंकवादी तो बना सकते हो लेकिन किराये के पैसों से आप सैनिक नहीं बना सकते शहीद नहीं बना सकते हम सैलूट करते हैं भारत की सेना को हम सेलूट करते हैं देश की आंतरिक और देश की सीमाओं पर लड़ रहे हमारे युद्धाओं को जिनकी कुर्बानियों के कारण आज आप और हम सुरक्षित है, महफूज है, आनंदित है भारत माता के उन तमाम लालों को, बेटे और बेटियों को, जो देश पर कुर्बान हुए, उन तमाम सैनिकों को हम सब नमन करते हैं, हम सब उनको दंडवत करते हैं, हम सब उनको सेलूट करते हैं यदि उन्होंने उदारता ने दिखाई होती तो देश की सीमा पर लड़ने क्यों जाते है राष्ट के भीतर किसी की कोई रक्षा करता है जब तक वो उदारता से त्याग न करता तब तक वो कैसे हो सकता था काम जब किसान त्याग करता है उदारता दिखाता है पसीने की बुंदे टपकाता है तब ही आपके हमारी थाली में रोटी, सबजी, डाल और चावल आते हैं चांदनी चोक की चोपाटी के उपर गेहू पैदा नहीं होता भाईयो बैनो गेहू तो उदारता से पुरशार्त की कि इन तीन देवों के द्वारा तीन असुरों का वद किया जा सकता है जिससे समाज, पोशन और पुष्टता को प्राप्त होता है और जब तक ये उदारता पुरवक समाज में श्रम नहीं होगा तब तक ये समाज खुशाल नहीं बनेगा एक बार श्रम की महत्ता को बताने के लिए पावन प्रग्या पुराण में उल्लेक आता है कि अभाव और दरिद्रता ही नहीं बिमारिया भी जो है वो श्रम के अभाव में हमारे पास आ जाती है यदि श्रम करेंगे तो अभाव भी दूर होंगे दर्दिता भी दूर होगी और श्रम करेंगे तो बिमारियां भी दूर होगी इस कोरोना काल में जो लोग श्रम नहीं करते हैं अर्था श्रम नहीं करते हैं जिनकी इम्मिनिटी कम है उनके उपर कोरोना ज़्यादा असर कर रहा है श्रम करने वाला के फेपड़े ज़्यादा देर तक स्वास रोग कर रखते हैं क्योंकि उपर श्रम कर रहा है श्रम कर रहा है पसीना बाहर आ रहा है पुरशार्त कर रहा है और जो पुरुशार्ट नहीं करता तो रोग उसके उपर हमला बोल देते इसी बात को समझाते हुए महात्मा आनंद स्वामी ने एक बार अपने भक्तों को एक कथा सुनाई उन्होंने बड़ी मारमी कथा सुनाई कि पहाड की अनुमती से एक बार पहाड की अनुमती से बिमारियां परवत पर रहने लगी सारी बिमारियां परवत पर चली गए निकल भाग कर टीवी कैंसर सब सब चले गए और पहाड पर परवत पर रहने लगे अब जब वहार रेने लगे तो बाद में किसानों को बढ़े-बढ़े पहाड लंबे चोड़े पहाड दूर दूर तक पाड पठार अब किसानों को जमीन की आवास्ता पड़ी तो किसान पहाड काटने लगे और उसे चोरस बनाने में जुड़ गए जब एक किसान ने ऐसा किया उसको थोड़ी भूमी मिली उसने योगिता प्राप्त करके उसमें खेती शुरू की तो दूसरे किसान भी आ गए तीसरे किसान आ गए 10 किसान आए, 20 किसान आए, 100 किसान आए और देखते देखते असंग की किसानों ने पहाडों को काटना शुरू किया और जब वो काटने लगे तो बिमारियां घबराने लगी जो पहाड पर रह रहे थी क्योंकि उनके लिए जगा नहीं बची और सारी बिमारियां उनको कुछ समझ में नहीं आ रहा तो सब बिमारियां एकटा हो गई और एकटा होकर उन बिमारियों ने ये किया कि अब हम किसानों पर ये जो किसान है फावड़े तथा कुदाल चलाते होए जो किसान है ये हमारे सत्रू है और इन सब पर हमको अब हमला कर देना चाहिए और हमला करके इनका सरवनास कर देना चाहिए सारी बिमारिया उनके उपर तूट पड़ी भाईयों और बेहनों क्या होता है कि सारी बिमारियां टीबी अपना लक्षन लेकर दोड़ी कैंसर अपना लेकर दोड़ा और सरदी जुकाम अपना लेकर दोड़ा, कोरोना अपना लेकर दोड़ा, और वो किसानों से जाजा कर सब लिपटने लगी, किन किसानों से? जो भावडा चला रहे थे, जो कुदाल चला रहे थे, जो पसीने में लथपद बैठे चुकि पसीना निकल कर जम नीचे गिर जाएगा तो वो तो दूसीत हो गया क्योंकि इसमें रोग मिल गया अब वो सारा आएसा गंदगी महा नीचे इखटी होने लगी और बिमारियां उसमें इखटी होने लगी और ये क्रम बहुत लंबे समय तक चला बिमारियों की एक न चली भाई और बेहनों तब बिमारियां घबरा कर भाग खड़ी हुई और उनने कहा जो परिश्रम नहीं करेगा बिमारियां उनी के पास आएगी गंद वासिनी बिमारियां होती हैं बाई और बैनों पहाड ने जब देखा कि बिमारियां उसकी रक्षा नहीं कर सकी तो बड़ा कुपित हुआ और उसने अपने पास से उसको स्राब दिया और कहा कि जाओ जहां गंदगी रहेगी आप तुमको वही रहना पड़ेगा बाई और बैनों तब से गंदगीयां तब से बिमारियां गंदगी में रहने लगी है रिशी दुर्वासाजी महराज कहते है मक्षिका मसका युका मत्कुणा मूश का दयहा व्रस्चिका दयहे तेसमान विवशान कुर्वते ब्रशम हात्म रक्षाम प्रकरतुम तान दूरिकरतुम महामुने आकरांतनम साहसम ग्रायमिथम सर्वत्र दर्शते पिपलाद जी महराज कहते हैं मक्षी, मच्छर, खटमल, जुए, साप, बिच्छु आधी इस बात के लिए विवश करते हैं कि आत्म रक्षा का प्रबंद किया जाए और आकरांताओं को हटाने के लिए सहस अपनाया जाए यही बात सर्वत्र देखी जाती है अनोचित्य जो उचित नहीं है अनोचित्य को सहन करते रहने से अपना अस्तित्य संकट में पढ़ जाता है साहस और साधन बढ़ते रहने से वे अधिक पुष्ट होंगे और कुछ व्यक्ति अन्यों के लिए भारी विपत्ती पैदा कर देंगे यदि इनका मुकाबला न किया जाए मक्खियों का मुकाबला न किया जाए तो रोग आ जाएंगे मच्छरों का मुकाबला न किया जाए एक मच्छर यदि आदमी को काट लेता है तो डेंगू होता है उसकी प्लेटलेट्स कम हो जाती, कितना खतरनाक होता है, यदि उसका मुकाबला न किया जाए, खटमलों का मुकाबला न किया जाए, सापको भगया न जाए, मारो भलई मत सापको, उसको छोड़ दो पकड़ की, जंगल में, मारो मत, भगा दो, भगया न जाए, तो हमारे लि आज समाज के चारो तरब देखिए, चार लोग आते हैं, महले के सारे दरवाजे बंद हो जाते हैं, और वो लोग लोगों को डराते हुए चले जाते हैं, क्यों? क्योंकि भाई और बेनो आज समाज में बुराई इसलिए नहीं बढ़ गई कि बुरे लोग बढ़ गए बुराई इसलिए बढ़ गई क्योंकि अच्छे लोग चुप हो गए अनाचार बढ़ता है कब सदाचार चुप रहता है जब चार लोग महले में आए और सो लोगों के मुहले को परिशान कर दिया भाई यह सो लोग अपने घर से लाठी लेकर निकलते भारत माता की जय बोलते हो बहार आते तो यह चार लोग दूम दबा कर भाग खड़े होते आज किसी बस स्टेशन पर खड़ी किसी बेटी को कोई लड़के कोई युवा परिशान कर रहे हैं कोई मवाली परिशान कर रहे हैं सभी माताओं को अपने बच्चों को अपनी बेटियों के अलावा दूसरे की बेटी माता का सम्मान करना हमको सिखाने की आवश्चता है केवल अपनी ही बेटी नहीं तमाम माताये अपने बेटों को बेटियों की इज़त करना सिखाए नौरात्री चल रही है आज पंचम दिन है नौरात्री में नो दुर्गा की उपासना की जाती है और भाई और बेनों हर नारी में मा का सुरूप है हर बेहन में दुर्गा का सुरूप है हर बेटी में सरस्वती का सुरूप है उस सुरूप को हम पहचान कर अपनी शामर्त को मात आए और ये समाज दिविक्सित करे चोराय पर बस इस्टेशन पर एक बेटी खड़ी है दो आदमी इदर से आ रहे हैं दो आदमी इदर से आ रहे हैं उसको परिशान कर रहे हैं और चार आदमी अपने मॉबाइल के वाटसअप में लगे हुए एक दूसरे को लाइक कर रहे हैं लाइक बाईयों और बहनों वो लड़की वो बेटी विचारी परिशान हो रहे हैं हमारे देश में तभी तो ऐसे ऐसे बहंकर क्रूर कांड होते हैं जिनको देखकर आश्चर होता है कि क्या हम विक्सित हो गए क्या हमने सुपर कंपुटर बना लिये क्या हमारे पास फायुजी आने वाला है क्या वास्तों में हमने प्रोग्रेस कर ली है यदि अन्याय और अत्याचार के खिलाब हमारी आवाजे नहीं उठी इन बुराईयों के खिलाब हमारी आवाजे नहीं उठी तो हमारी सारी की सारी प्रोग्रेस हम बले मंगल पर चले जाए या चांद पर चले जाए पर हमारे संसार में मंगल नहीं आने वाला है और इस मंगल को हटाने के लिए मंगल की स्थापना होनी चाहिए उस बेटी के पास चार लड़के दूसरे आकर खड़े हो जाते और ये कहते बहन आपको कौन सी बस पकड़ना है जो बस हम इस बस में जा रहे है उसमें कोई महला दो पुरुश इदर उनके बीज में फसी हुई क्या हम खड़े हो कर उसको जगा दे सकते हैं बाईयों भagवान की बक्ती केवल मंदिर में नहीं होती है भagवान की बक्ती तो सरवत्र ये संसार भगवान का मंदिर है और यहां का हरेक मनुष नर और नारी उसमें भगवान का निवास है यदि हम इनके प्रती महबबत कर सकते हैं तो भगवान से महबबत होना निश्चिती होता चला जाएगा इसलिए आपको हमको संगर्ष करना चाहिए इस संसार में संगर्ष की आवस्चता है इस संसार में बुराईयों के खिलाप लड़ने की आवस्चता है और आज दुरवासा रिशी सत्साहस और संगर्ष प्रकरन में यही प्रश्ण कर रहे हैं और दुरवासा रिशी के प्रश्णों का जबाब पिपलाध जी महाराज बड़े खुबसूरत तरीके से दे रहे और हमारे रिशी क्या कहते हैं संगराम जिंदगी है, लड़ना इसे पड़ेगा इतिहास कुछ नहीं है संगरश की कहानी इसकी हास कुछ नहीं है संसांघर्ष की कहानी राड़ा शुआ भगत शुझ जासी की बिरानी राड़ा शुआ भगत शुझ जासी की बिरानी कोई भी कायरों का इतिहास क्यों पड़ेगा संग्राम जिन्दगे हैं लड़ना उसे पड़ेगा जो लड़ नहीं सकेगा आगे नहीं बढ़ेगा लड़ना उसे पड़ेगा बाईयों और बहनों सज्जन होना ठीक बात है पर क्रतगनों को पहचानना भी उतना ही आवश्चक है हम सज्जन हैं हम सज्जन हैं हम बहुत अच्छे आदमी है हमारा अच्छा होना परियाप्त नहीं है हमें बुरे लोगों को पहचानना भी आना चाहिए एक हंस उड़ता हुआ अपने निवासिस्थान की ओर जा रहा था सांज का समय था उसने देखा एक चुहा ठंड के मारे ठिटूरता हुआ कांप रहा है उस हंस को दया आ गई सज्जनों को वैसे भी सुभावस दया आ जाती है वो नीचे उतरा और नीचे उतर कर उसने अपने पंक फैलाए और पंक फैला कर चुहे को ढख लिया हंस ने जब चुहे की गर्मी दूर हो गई चुहे की सर्दी चली गई थोड़ी गर्मी उसके भीतर आई तो चुहे ने अपना काम करना शुरू कर दिया चुहे ने पंखों से जिस हंस ने उसको ढखकर गर्मी दी थी ठिटूरती ठंड में उस हंस के पंखों को कुतरना शुरू कर दिया और थोड़ी देर में उसके पंख सारे उसने काट डाले अब बेचारा जब हंस उड़ने लगा तो उड़ नहीं पाया तब तक जब तक कि उसके दूसरे पंख उग नाए वो मारा मारा फिरता रहा उसे बड़ा कस्ट उठाना पड़ा इसलिए सज्जनों को दुर्जनों से सावधान रहने की आवशक्ता होती है आज समाज में ऐसे ही दुर्बुद्धी के शिकार व्यक्ति हमारे चारों तरफ हैं जो भोले बनकर उनसे मित्रता करके स्वेम को अच्छे लोगों को ठगना और उनको लूटना उनका कारे होता हुआ चला जा रहा है आत्मरक्षा का प्रबंदे दिन नहीं किया जाएगा भाहियो बैनों तो हम दुष्टों से कैसे बचपाएंगे चानक के ने यही शिक्षा दिये है अपने शिश्यों को कि यदि हम व्यक्तिगत हितों पर ध्यान देंगे यदि हम विक्तिगत हितों पर ध्यान देंगे और सामाजी की हितों पर ध्यान नहीं देंगे तो हमारा समाज पतन की ओर जाएगा विभीशन ने इसी प्रकार अनिति के खिलाप आवाज उठाई थी विभीशन जी महराज ने रावन के दरबार में रावन से कुछ कहूंगा तो रावन बुरा मानेगा फिर भी रावन से विवीशन ने बड़ी मारमिक बात कही अनिती का विरोध किया ग्यान की बात समझाई सुमति कुमति सब में उर रही नाथ पुरान निगमा आस कहई राम स्या राम स्या राम जे जे राम जहा सुमति ताह संपति नाना जहा कुमति ताह विपाति निदाना राम स्या राम स्या राम मुझे जे राम हे नाथ वे नाथ वेद पुरान कहते हैं कि सुमति और कुमति सब के रदे में रहती है जहां सुमति है वहां नाना प्रकार की संपति है और जहां कुमति है वहां अंत में विपत्ति आती है हे ताह हे बड़े भहिया आपके अंदर कुमति का निवास हो जाने से आपका मन उल्टा चल रहा है और उससे आप भलाई को बुराई और मित्र को शत्रू समझ रहे हैं ये बात रावण को उनी के दरबार में उनके मंत्री भाई विभीशन ने समझाई और जब ये बात रावण को समझाई तो उत्तेजित होकर रावणने कहा तु मेरे राजमे रहता है तु मेरी रोटी खाता है और शत्रू से प्रेम करता है अता जा उसी के पास तु चला जा जहां से तुझे नीती की शिक्षा मिली है उन्होंने रावण रावणने आग ही लेना चाहिए अनित्या चर्णं पापम्यथा भीरुतयात था तस्या अप्रतिरोधोपी पापमेवानुविध्यते वस्तुतो भीर वस्ते ही दुष्टताम पोशयं त्यलं बरम संगर्ष शीलास्ते स्वयं गृणन तुहा निकार कम्या अनिती करना जितना पाप है उतना ही कायरता वस उसका प्रतिरोध करना भी पाप के समान समझा जाता है और कायर ही दुष्टता का परिपोशन करते हैं जूजने वाले बले ही स्वयं घाटे में दिखाई दे परन्तु सहसिक्ता धर्म निष्ठा उनके ही हिस्से में आती हुई चली जाती है भाईयो बैनो इसलिए वेद कहता है भागो मत बदलो संसार वेद मंत्र की यही पुकार स्वामी विवेकारन जी बड़ी मारमिक बात कहते हैं कि एक बार उनको काशी में निवास करना था वो काशी में निवास रत थे और उनके पास कुछ केले रखे हुए थे वो केले लेकर बैठे और बैठकर खाने लगे इतने में लाल मुह के वानर बंदर आ गए और उनकी तरफ दोड़े जब वो दोड़े तो स्वामी विवेकारन जी भागे उनके पीछे वानर भागे उनको जपटा मारने के लिए तब वहां एक दूसरे सादू बैठे थे उन डर्न रुको और मुडो भाईयो वानर पहले पीछे दोड़े स्वामी विवेकारन जी आगे भाग रहे और आप जैसे ही दूसरे सादू ने का रुको और मुडो और जैसे ही रुके और मुडे तो क्या हुआ वानर भी रुक गए और वानर भी मुडे पहले वानर स्वामी में जी के पीछे थे अब वानरों के पीछे स्वामी जी थे अर्थात वानरों को स्वामी विवेकस्ण के और अज्ञान के द्वारा दुख को भोगते चले जाते हैं और जब हम इनका सामना करेंगे ये भई रूपी बंदर का ये कस्ट रूपी वानर का ये अज्ञान रूपी चौपाये का जब हम मुकाबला करेंगे और जब हम शिक्षा के द्वारा इनसे मुकाबला करेंगे तब हम भी इनका मुकाबला करके बुराई पर विजय प्राप्त करेंगे स्वामी विवेकानन ने तब ये बात कही मा भहे, निर्भय बनो उनके वाक्यों में अक्षर ये बात आती है निर्भय बनो किससे डरना है हमें? हमें परमात्मा से डरना है किस से डरना है हमको हमको बुराई से डरना है अच्छाई से डरने की जरूत नहीं है अच्छे लोगों से डरने की जरूत नहीं है बुरे लोगों से भी डरने की जरूत नहीं है हमको बुराई से डरना है और बुरे लोगों के खिलाब ख़ड़े होते हुए चला जाना है पिपलाद ने दुरवासा रिशी महराज से कहा कि आतंकबादियों के होसले तोड़ने के लिए प्रतिरोत के अतिरिक तो कोई मार्ग नहीं हिंसक पस्वों पर अनुनाय विनय का प्रभाव नहीं पड़ता है दुरातमाओं पर धर्म उबदेश की एक नहीं चलती है और यदि ऐसा करेंगे तब बुराई बढ़ती ही चली जाएगी इसलिए भाईयो बहनों बुरे लोगों पर धर्म उबदेश की बात नहीं बुरे लोगों को तो घेर लेना चाहिए और घेर कर उनका मुकाबला करना चाहिए वो तबी धड़ते हैं हिरनय कशब प्रलाद को यही कैता था कि मेरी तरह तु भी एशकर खा कामा खुब पैसा और खुब खुब वईबो कर हिरनय कशब ने जब यह बात कही कि तुम खुब धंध अब पिता है इसना थे आप मेरे से केवल सारिरिक सेवा ले सकते हैं आपकी अनुचित का मैं सपोर्ट करूँ ये आवश्क नहीं भाई और बैनों हमको और आपको भी महाना प्रताप ने जंगल में घास की रोटी खाना स्विकार कर लिया पर उन्होंने विदेशियों से आतताईयों से संदी करना स्विकार नहीं किया घास की रोटी अपने बच्चों को घास की रोटी बना कर खिलाई और एक रोटी बिलाव आकर ले गया उस समय में जब महाना प्रताप उदास हो गए तब उनकी पत्नी ने कहा बच्चों का मोह मत करो यदि कुछ होता है तो हो जाले दो हमें अन्याए से कोई समझोता नहीं करना है हमें बुराई से कोई समझोता नहीं करना है हमें विधर्मियों से कोई समझोता नहीं करना है और भाईयों महणा प्ताप ने अन्याय का विरोध किया अन्याय के खिलाब मुकाबला उन्होंने किया और आज महणा प्ताप का नाम यश्ज गवरो इतिहास में अमर होता हुआ चला जाता है आज आपको हमको भी ऐसी ही आवश्रक्ता है कि हम सब भी खड़े हो हम सब खड़े हो और खड़े होकर समाज के एक नूतन रचना युग्रिशी वेद मुति तपोनिष्ट पंडिश्च राम सर्मा अचार जी ने किये है हम भी करे सष्थ सरीर सच्च मन सब समाज बनाए नया सबेरा नया उजाला इस धर्ती पर लाए सष्थ सरीर सच्च मन अपना सष्थ सरीर सच्च मन अपना सब समाज बनाएंगे नया सबेरा नया उजाला इस धर की पर लाएंगे नया सवेरा नया उजाला इस धर की पर लाएंगे सच्थ शरीर सच मन अपना सब पे समाज बनाएंगे नया सवेरा नया उजाला इस धर की पर लाएंगे रया समेरा रया कुझा लाओ उसी धरकी मैलाए बेला आई नए स्रिजन की नए उमंगेले जीवन की सोने वाले पच्चताएंगे बढ़ने वाले यश पाएंगे सोने वाले पच्चताएंगे बढ़ने वाले यश पाएंगे युग साधक बन तन मन धन से हम युग धर्म निभाएंगे नया सवेरा नया उजाला इस धर्ती पर लाएंगे नया सवेरा नया उजाला इस धर्ती पर लाएंगे स्वस्थ शरीर स्वस्थ मन अपना सब्पे समाज बनाएंगे नया सवेरा नया उजाला इस धर्ती पर लाएंगे नया सवेरा नया उजाला इस धर्ती पर लाएंगे नया सवेरा नया उजाला इस धर्ती पर लाएंगे बाई और बैनों समाज की रूडियों कुरितियों के खिलाप आज आवशक्ता हो गई है कि हम जागरत हो समाज में भयावह रूडियां भयंकर कूपरंपराएं मरतक भोज खर्चिली शादियां घूंगट नशे जाने कितनी ऐसी मूड माननेताएं रूडियां आ गई है जो आज हमारे समाज को खोकला करती चली जा रही है हमारा समाज पतन की ओर जाता हो चला है धर्म के नाम पर इतने सारे पाखंड समाज में पनप रहे है रिती रिवाजों के नाम पर इतनी सारी रूडिया पनप रही है देवताओं के नाम पर बाई औ बेनों जीव जन्तुओं को बली के रूप में चड़ाया जाता है आज जब इतना समाज आधुनिक और विज्ञानिक होता जा रहा है वहाँ भी लोग इतना लंबा-लमा गुंगट करके बैठे हुए बड़ी विचित्र परंपराएं हमारे देश में चल रही है इसलिए हमको और आपको जागरत होने की आवश्चकता है महरशी दुरवासा अपनी मान्यताओं का समर्थन सुनकर प्रसन हुए साथ ही यह भूल सुधारने के लिए भी विवश हुए कि क्रोध के आवेश में मनुष्च सुयम अपंग हो जाता है और दूसरों को सुधारने की अपेक्षा अपना ही बिगाड कर बैठता है इसलिए सुयम को सुधारते हुए यदि मनुस्त सुयम न सुधरा तो दूसरों को कैसे सुधार पाएगा इसलिए सुधार प्रक्रिया में रोगी और चिकिस्सक का भाव रखते हुए जीव को आगे बढ़ते रहना चाहिए भाई और भेनों आज समाज के प्रतेक युवा से प्रतेक सुधी जन से प्रतेक ग्यानी जन से ये बात कही जा रही है कि वो जागरत हो और जागरत होकर आपको पुकारा जा रहा है आज के पावन प्रग्या पुरान में हम अपनी कथा को समापन की ओर ले जा रहे हैं और सारे समाज को जागने की आवशक्ता है आज आपको ये प्रग्या पुरान कथा पुकार लगा रही है कि आप जागो और खास करके युवा शक्ति से प्रार्थना की जा रही है कि युवा शक्ति जागे और जाग कर अपने समाज को समयदान, अंशदान, प्रतिभादान, गैत्रिव पासना, यगी परंपरा के द्वारा, एक नूतन समाच की नए युग की रचना करने में, आज वो मोर्चा ले, अनिती के खिलाप खड़ी हों, अन्याय के खिलाप खड़े हों, आज युग पुकारता, जाग नौजवान रे मोर्चे समाल रे, सबाल तू कमान रे, आज युग पुकारता, जाग नौजवान रे गुर्द साग्रसित समाज हाय छट पटा रहा, ब्रष्ट हुआ तंत्र राष्ट संपदा मिटा रहा, मोहुसला है र्याय का, मौन है दिधान रे, आज युग पुकारता, जाग नौजवान रे कोकला समाज को बना रही कुरीतिया, मृत भोज हो रहे, जुलस रही है बेटिया, क्या नहीं राजवान, क्या नहीं राजवान धूर में उबाल रे, आज युग पुकारता, जाग नौजवान रे मोर्चे समाल तू समाल रे कमान रे आज युग पुकारता, जाग नौजवान रे आज युग पुकारता, जाग नौजवान रे प्रतिपाधितम्तयायच्य तदाध्यात्मिक्वय भवम्म गरिमापंच शीलस्य सावधानेर बुध्यता, इत्यत्थम्पंच दिमनेस्या, सत्रमारण्यकं ब्रहत, सोच्साहं चसमुल्लासं साफल्यं समुपये वियान्नौ सत्साहस संगर्शील प्रकरण में पिपलाद जी महराज ने दुरवाशा जी महराज के प्रश्णों का बड़ा सुन्दर जबाब दिया समाज से अन्याय, अत्याचार, अभाव को मिटाने के लिए जो बुरे लोग है या जो बुराईयों को पोशन दे रहे है जो उद्धंडताओं को पोशन दे रहे है सज्जनों को भले लोगों को सता रहे है नेक लोगों को परेशान कर रहे है सत्वत्वर्ती संवर्दन में जो बाधाएं डाल रहे देवकारे में जो विग्न कर रहे है ऐसे अन्याई, अत्याचारियों ऐसे कंसों, ऐसे रावणों ऐसे कुम्बकरणों ऐसे दुष्चासनों का विरोध होना चाहिए और ऐसे बुरे लोगों को काल कोट्रियों में नियाय के द्वारा निश्चिति दंड मिलना चाहिए और समाज को ऐसे लोगों की भर्तना करना चाहिए समाज के ऐसे लोगों को समाज से बहिश्कृत कर देना चाहिए जो लोग मानव जाती के पतन का कारण है जो लोग मानो समाज को दुख और कष्ट की ओन ले जा रहे हैं बोले भाले मासूम लोगों को सताने वाले लोगों को निशित ही दंड मिलना चाहिए और उनके खिलाब मोर चाले कर हम सब को खड़े होना चाहिए देश की रक्षा कौन करेगा हम करेंगे हम करेंगे राष्ट की रक्षा कौन करेगा हम करेंगे हम करेंगे राष्ट की रक्षा कैसे होगी त्याग और बलिदान से होगी और भायो भेनों ये त्याग और बलिदान आज की पावन प्रग्या पुरान कता हमें सुनाती है सिखाती है महर्शी पिपलाद महर्शी दुरवासा और समस रिशियों को हम भागी रती के तट पर शांती कुझ के दुव प्रांगन में बैट कर पावन प्रग्या पुराण में नमन अभिवादन करते हैं, सबी को प्रणाम करते हैं, जिनकी कृपा से ये पावन कथा हमको आपको श्रवन करने को मिली, व्यास पीठ को परंप जुगु गद्यों वंदनी माताजी के श्रीचर्णों में हम नमन अभिवाधन करते हैं, सब्सक्राण करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल शांतिकुंजग वीडियो गायत्री परिवार को सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि गायत्री परिवार की विभिन्न गति वीधियों की जानकारी आपको मिलती रहे